JEE की परीक्षा हो रही है। यूपी में एक लाख से ज्यादा परीक्षार्थी हैं और परीक्षा केंद्र पर मास्क पहनना अनिवार्य है। ये तीन तस्वीरें देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, दिल्ली, चंडीगढ़, बेंगलुरु की तस्वीरें हैं, जहाँ पर आज JEE की परीक्षा देने के लिए केंद्रों पर जो छात्र हैं वो पहुँचना शुरू हो चुके हैं। परीक्षा केंद्र पर छात्र पहुंचकर पूरे तरीके से जो कोरोना प्रोटोकॉल है उसको फॉलो कर रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले देखिए थर्मल स्कैनिंग हो रही है, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ लोगों को अंदर प्रवेश दिया जा रहा है। दिल्ली में इस तरह की ही की तस्वीरें दिखी हैं और चंडीगढ़ में भी यहाँ पर छात्रों के चेहरे पर मास्क है, हाथ में सैनिटाइजर है और इसी के बाद उनको अंदर जाने दिया जा रहा है। बेंगलुरु में भी कुछ ऐसा ही नजारा दिखा है। जम्मू में भी देखिए जब आज JEE के एग्जाम्स हो रहे हैं तो वहां पर कोरोना काल के बीच में ही जो छात्र हैं वो एग्जाम देने के लिए पहुंच चुके हैं। जम्मू में भी बाकायदा यहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग रखी गई है। पणजी में भी यहाँ पर कुछ ऐसी ही तस्वीरें दिखी हैं और रायपुर में भी बाकायदा वहां पर लोगों को बताया गया कि किस जगह उन्हें खड़ा होना है। वहां पर लोगों को एक एक करके जो छात्र पहुंच रहे हैं एग्जाम देने उनको अंदर प्रवेश दिया जा रहा है, लेकिन लोगों के चेहरे पर मास्क जरूरी है होना, सैनिटाइजर होना जरूरी है। jee mains की परीक्षा देखिए, देश के कई हिस्सों में jee mains की परीक्षा जो है आज वो की जा रही है और इसी के साथ देश भर में बनाए गए हैं 660 परीक्षा केंद्र। jee mains exams को लेकर यूपी में बनाए गए हैं छाछठ परीक्षा केंद्र। यूपी में छाछठ परीक्षा केंद्र ऐसे जहां पर एग्जाम्स हो रहे हैं jee mains के और यूपी में एक लाख से ज्यादा परीक्षार्थी हैं जो परीक्षा दे रहे हैं। और इसी के साथ देखिए एक से छह सितंबर तक ये JEE की जो परीक्षा है वो संपन्न कराई जानी है और इसी के साथ नौ बजे से बारह बजे तक, तीन बजे से लेकर छह बजे तक ये दो पालियां हैं जिसमें परीक्षा होगी। केंद्रों पर परीक्षार्थियों की थर्मल स्कैनिंग की जा रही है और बाकायदा यहां पर सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जा रहा है। परीक्षा केंद्र पर मास्क पहनना अनिवार्य है, सोशल डिस्टेंसिंग को बरकरार रखना अनिवार्य है। हमारे साथ गाजियाबाद, मेरठ, दिल्ली और लखनऊ से संवाददाता जुड़ चुके हैं अलग अलग जगहों से। सबसे पहले हम चलेंगे दिल्ली का ही रुख करेंगे। दिल्ली में आज मेंस की जो परीक्षाएं हो रही हैं रवि, वहां पर इस वक्त पहली पाली की परीक्षा तो शुरू हो चुकी होगी। उस पहली पाली की परीक्षा में आपने कैसी स्थिति देखी? क्या वो कोरोना काल के बीच में प्रोटोकॉल को फॉलो करते छात्र दिखे और किस तरीके से तैयारियां हैं वो व्यापक तौर पर आपको नजर आई हैं जो पहले से की जा रही थी?
बिल्कुल शिवांगी, देखिए प्रोटोकॉल बनाया गया है और चूंकि देश में कोरोना चल रहा है, कोरोना काल है, तो ऐसे में प्रोटोकॉल ही बनाया गया है और केंद्र के साथ साथ प्रदेश की सरकारों के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेवारी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि विपक्ष की तरफ से खूब हल्ला काटा गया, कोहराम मचाया गया, पर उसके बावजूद भी केंद्र सरकार ने कह दिया था कि परीक्षाएं होगी और उसी के तहत कहीं ना कहीं परीक्षाएं हो रही।
हम्म। हम्म।
प्रोटोकॉल पूरी तरह देखने को मिला। जब परीक्षार्थी जब प्रवेश कर रहे थे तो प्रोटोकॉल और नियमों और कानूनों का कहीं ना कहीं पालन करना पड़ रहा था।
हम्म। हम्म।
हाथ में सैनिटाइजर, चेहरे पर मास्क और सोशल डिस्टेंस खासतौर पे कहीं ना कहीं परीक्षा केंद्र के बाहर जो है पालन करना पड़ रहा था और छात्रों को पहले से कह दिया गया था क्योंकि कोहराम बहुत ज़्यादा मच रहा था और सबको पता है कि कोरोना काल चल रहा है देश में, इस बीच अगर परीक्षाएं होती है तो एहतियात भी बड़े होंगे और प्रोटोकॉल भी बड़े होंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसके तहत परीक्षार्थी खुद सजग नजर आए और सभी लोग कहीं ना कहीं चेहरे पे मास्क लगाए हुए थे, सोशल डिस्टेंस का पालन कराया गया और पहले से कह दिया गया था कि सैनिटाइजर आपको लेकर आना है, तो कहीं ना कहीं परीक्षार्थी सैनिटाइजर लेकर आ रहे थे।
हाँ।
थर्मल जांच की गई, उसके बाद तमाम परीक्षार्थियों को प्रवेश दिया गया है और ये भी कहा गया कि अगर थर्मल जांच में अगर तापमान ज्यादा पाया जाता है तो उन्हें कहीं ना कहीं दूसरे कमरे पर भी बिठाने की व्यवस्था की जाएगी।
हम्म। जी रवि, अब हम सीधे गाजियाबाद चलेंगे।
शिवांगी।
लोकेश वहां से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। लोकेश, गाजियाबाद में तो बाकायदा उन सारे नियमों को फॉलो किया गया है जो कहे गए थे सरकार की तरफ से, कोरोना प्रोटोकॉल के नियम। गाजियाबाद में क्या तस्वीर दिखी आपको आज?
देखिए, गाजियाबाद में आज सुबह सात बजे से ही जो एग्जामिनेशन सेंटर थे इनके छात्र पहुंच चुके थे, क्योंकि स्क्रीनिंग होनी थी, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना था, तो उसमें फ्रिस्किंग और तमाम तरीके चेकिंग में समय लगना था।
हम्म। हाँ।
बजे से यहाँ पर देखे जा सकते थे। हालांकि पहली पाली की अब परीक्षा शुरू हो चुकी है और वहाँ पर जो अटेंडेंस है वो भी बेहतर बताई जा रही है, किसी बच्चे ने कोई परीक्षा नहीं छोड़ी है, क्योंकि इस परीक्षाओं को दो बार पहले टाला जा चुका था और उसको लेकर पूरे देश में सियासत चल रही थी, खासकर बच्चों की सुरक्षा को लेकर जिस तरीके के स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स बनाए गए थे इस पूरे एग्जाम के लिए, उसमें हालांकि ये बात जरूर है कि आज एक तारीख से लेकर आठ तारीख तक ये पूरे एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे और जो पहले चौबीस जो छात्र है वो एक कमरे में बैठा करते थे, अब वहां पर बारह छात्रों की संख्या रखी गई है उनके, ताकि क्लासरूम्स के भीतर भी फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन कराया जा सके।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
इसके अलावा तमाम तरीके के जो प्रोसीजर्स हैं, थर्मल स्कैनिंग के हैं, उनके पास पानी की बॉटल्स होनी चाहिए, उनके पास जो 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 भी मास्क से लेकर के हैंड ग्लव्स, इन सब चीज़ों का जो है वो पहले से ही आईआईटी मेंस के जब एडमिट कार्ड डाउनलोड करने थे उसकी इन्फॉर्मेशन पहले ही दी जा चुकी थी और सरकार इस बात को लेकर के सभी राज्य सरकारों से बात भी कर चुकी थी कि जहां जहां सेंटर्स हैं वहां पर पूरी तरीके से पुख्ता व्यवस्था यहां पर करानी थी और वो चीज़ देखने को मिली भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
जी लोकेश, और आप देखिए हम सीधे मेरठ का रुख कर लेते हैं। नरेंद्र वहां से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नरेंद्र, आपने देखिए पहले ये समस्या बताई थी कि वहां पर छात्रों को ये समझाना कि एग्जाम के बाद हमें किस तरीके से ध्यान रखना, ये बेहद जरूरी हो जाता है, ये एक बहुत बड़ी चुनौती है आज के दिन के लिए। लेकिन इसी के साथ केंद्रों पर सिटिंग अरेंजमेंट कैसा वहां पर है, क्योंकि गाजियाबाद में तो एक रूम में सिर्फ बारह लोग बैठ सकते हैं, इसको लेकर मेरठ में क्या कुछ इंतजाम है और जब एग्जाम ओवर होगा तो उसके बाद क्या कुछ इंतजाम वहां पर है?
देखिए, जिस तरीके से गाजियाबाद में जो प्लान किया गया है उसी तरीके से पूरे देश में प्लानिंग की गई है।
हाँ।
एक कमरे में बारह छात्री बिठाए जाएंगे और जब छात्रों को यहाँ पर एंट्री दी गई तो करीब उनको एक घंटे पहले बुलाया गया था, साढ़े आठ बजे तक, नौ बजे से एग्जाम शुरू होना था, साढ़े आठ बजे तक सारे छात्रों को अंदर एंट्री दी जा चुकी थी।
हम्म। हाँ।
और एंट्री से पहले ये जो गेट आप देख रहे हैं, जो गेट अभी बंद है, इस गेट के अंदर घुसने से पहले ही यहीं पर उनको थर्मल स्कैन किया गया, उनको सैनिटाइज किया गया और उनको मास्क लगाने के आदेश दिए गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिन छात्रों के पास मास्क नहीं थे उनको यहीं गेट पर ही मास्क उपलब्ध कराए गए हैं।
हम्म।
और जो दो सेंटर बनाए गए हैं मेरठ में, उनमें से एक ये आईआईएमटी यूनिवर्सिटी है और यहाँ पर स्पेसियस जो कमरे हैं वो रखे गए हैं। इसके अलावा एक सेंटर पर करीब करीब डेढ़ सौ और पौने दो सौ के करीब छात्र हैं, इससे ज़्यादा छात्र यहाँ पर नहीं रखे गए हैं।
हाँ।
और एक से लेकर छः सितंबर के बीच में करीब इकतालीस सौ के करीब जो छात्र हैं वो यहाँ पर परीक्षा देंगे।
हम्म।
तो पूरा ये जो प्रिकॉशन है वो रखा गया है, लेकिन दूसरी तरफ जो विपक्ष ये कह रहा था कि हंगामा कर रहा था जो परीक्षाएं हैं उनको स्थगित किया जाना चाहिए, दो बार पहले ही ये परीक्षा स्थगित हो चुकी है, तो उसके बीच में जिस तरीके का ये इंतजाम है यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन जब छात्र यहाँ से निकलेंगे उसके बाद में जब शहर में एंट्री होंगे तो इनके अलावा आज सीसीएसयू की जो परीक्षाएं हैं वो भी शुरू हुई हैं और तीन पारियों में परीक्षाएं एक लाख बीस हजार के करीब जो छात्र हैं पूरे मंडल में परीक्षा दे रहे हैं, तो उनका जो रस है वो बहुत ज़्यादा है।
हम्म। हम्म। हाँ। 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 हम्म। हाँ।
तो कुल मिलाकर परीक्षाओं का दौर शुरू हुआ है, तो इसमें बड़ी तादाद में जो छात्र हैं वो निकलकर सामने आएंगे, सड़कों पर आएंगे और कहीं ना कहीं आप ये देखेंगे कि इस गेट के अंदर घुसने से पहले तो सबको बोला जा रहा।
जी। बिल्कुल नरेंद्र, और उस संख्या को ही कंट्रोल में करना जरूरी हो जाता है। अब सीधे लखनऊ का रुख कर लेते हैं, संजय हमारे साथ जुड़े हुए हैं। संजय, देखिए पूरे प्रदेश में इस वक्त स्थिति कैसी है, वो पहले से तैयारियां की गई थी, हमने दिखाई भी थी, दो दो ऑब्जर्वर लगा दिए गए हैं केंद्रों पर, लेकिन इसी के साथ क्या जिस तरीके से विरोध हुआ था कि छात्र कम संख्या में एग्जाम देंगे, क्या संख्या में कमी आई है या फिर छात्र एग्जाम देने के लिए पहुंच रहे हैं उतनी संख्या में जितना कि उन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाया था, एडमिट कार्ड निकाले थे?
बिल्कुल शिवांगी, मैं बताऊं कि राजधानी लखनऊ में करीब आठ सेंटर बनाए गए हैं और पूरे यूपी में छाछठ सेंटर है।
हाँ।
जहां जहां पर सेंटर बने हैं, हालांकि लखनऊ में बहुत आउटर पे सेंटर्स बने हुए हैं और इस वजह से लोगों को खोजने में काफ़ी दिक्कतें आई।
हाँ।
हालांकि आज जिस तरीके से एग्जाम था, आज उतनी संख्या एग्जाम में नहीं थी जितनी संख्या कल होने वाली है। जो कल JEE का एग्जाम होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है और कल स्टूडेंट की जो संख्या है वो अपने आप में चरम पर होगी।
हाँ।
हालांकि आज पूरी तरह से एहतियात देखने को मिला है। गेट पर ही पूरी थर्मल स्क्रीनिंग की गई, उन्हें सैनिटाइज किया गया, बिना मास्क वालों की एंट्री नहीं थी, जिनके पास मास्क थी।
चलिए संजय, और आप सभी का फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारियों के लिए। संघ प्रमुख मोहन भागवत ने पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को।